नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने लास्ट एनालिसिस था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरह का हो सकता है। तो दोस्तों लास्ट हमने ये एनालिसिस मार्केट में किया था कि बॉस यहाँ से अगर आपको अपसाइड मोमेंटम मार्केट में दिखता है तो मैं बाय करना तो पसंद करूंगा, लेकिन मैं कम क्वांटिटी में प्लान करूंगा। ये हमारा पिछला एनालिसिस था जो कि मैं इस शीट पर पहले आपको लेके चलता हूँ कि मैंने कहा था कि बॉस कि हम बाय तो करेंगे, होल्ड योर लॉन्ग्स, और अगर कोई डिप आता है मार्केट में तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह हम उसको देखेंगे। एक जो 18,200 वाला जोन है ये एक रेजिस्टेंस जोन मार्केट में है, इसको थोड़ा सा हमें देख के चलना पड़ेगा। तो आज आप देखेंगे मार्केट ऑलमोस्ट 18,200 के आसपास जाकर, देखिए यही वो रेजिस्टेंस जोन था जिसकी मैं बात करें, यहाँ से मार्केट कई बार रिजेक्ट हुआ है। तो मार्केट एक बार में इसको थोड़ा सा पार कर ले, थोड़ा सा मेरे को डाउट लग रहा था इसमें, तो इसलिए हमने कहा था कि अगर मार्केट एक बार हम पार कर लेता है इस तरह से तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं मार्केट पार करता है, यहाँ पर टाइम स्पेंड करता है, तो मार्केट में और एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है मार्केट में। ठीक है, तो अभी क्या हमने करना चाहिए वो मैं हम डिस्कस कर लेते हैं कि आज का अगर आप मार्केट देखेंगे तो मार्केट कंप्लीटली साइडवेज था, मार्केट पूरा टाइम मार्केट एक रेंज में ही मार्केट ने निकाल दिया यहाँ पर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट दिन हो जाता है मार्केट के लिए। ये बात हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि जब जब मार्केट एक रेंज में पर्टिकुलर डे निकाल देता है ना, तो ये रेंज जो होती है हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर यहाँ पर क्या होता है ना, अब ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाती है वो मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ से मार्केट किसी भी साइड पर अगर कोई ब्रेकआउट देता है, ठीक है, किसी भी साइड पर कोई रैली या किसी भी साइड पर कोई ब्रेकआउट देता है ना, तो फिर किसी एक साइड पर किसी एक पार्टी के एसएल हिट होते हैं। मार्केट अगर अपसाइड पर गया तो मार्केट में सेलर्स के एसएल हिट होंगे, मार्केट नीचे गया तो बायर्स के एसएल हिट होंगे। अब यहाँ पर प्रॉब्लम कहाँ आ जाती है ना कि जब इन जगहों पर मार्केट क्या होता है ब्रेकआउट देता है, मान लीजिए यहाँ से मार्केट नीचे चला गया, ठीक है, अब जैसा कि एस जी एक्स Nifty दिखाई दे रहा है, अभी के लिए दिखाई दे रहा है कि कुछ हंड्रेड पॉइंट्स नाइन्टी पॉइंट्स में गैप डाउन ओपनिंग दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पर जैसे ही मार्केट में बहुत बड़ा गैप डाउन ओपनिंग होगा ना, तो जो बायर्स होंगे वो घबरा के मार्केट में फिर अपने पोजीशंस को एग्जिट करेंगे, ठीक है। तो उस टाइम पे मार्केट में फिर क्या होता है ना कि ये प्लेस जो होता है ना, फिर ये जगह एक रेजिस्टेंस की तरह हो जाती है। अब ये रेजिस्टेंस की तरह क्यों हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर एक गैप क्रिएट हो जाएगा पहले तो, ठीक है। अगर मार्केट मान लीजिए सीधे ही आया है तो भी यहाँ पर जिन लोगों ने अपॉर्चुनिटी मिस करी होगी ना, वापस जाकर यहाँ पर मार्केट एक एसएल हिट करेगा, मतलब एसएल क्या मतलब एक रेजिस्टेंस हिट करेगा यहाँ पर, तो मे बी मार्केट पूरा नीचे ना आए, परंतु यहाँ से फिर से एक थोड़ा सा एक यूटर्न लेके इस तरह से मार्केट एटलीस्ट ये रेजिस्टेंस की तरह मार्केट में एक्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये अक्यूमुलेशन जोन एक तरह से हो जाता है मार्केट में, जहां पर मार्केट में कई सारे ट्रेड्स, कई सारे पोजीशंस बने होते हैं, फिर वो पोजीशंस या तो कटते हैं या फिर वो कैरी फॉरवर्ड होते हैं मार्केट में।
तो उस वजह से ये जोन एक इंपॉर्टेंट जोन हमारे लिए हो जाता है, ठीक है। तो अभी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि हमें किस तरह से मार्केट में ट्रेड करना चाहिए। अगर मार्केट मान लीजिए कि अगर मार्केट एक गैप डाउन ओपनिंग जिस तरह की यहाँ पर एसजीएक्स Nifty में दिखा रहा है, तो मार्केट में अगर एक गैप डाउन ओपनिंग होती है तो थोड़ा वेट करिएगा मार्केट में, थोड़ा एक मार्केट में वेट करिएगा कि मार्केट किस तरह से रिएक्ट कर रहा है, क्या प्राइस एक्शन बना रहा है मार्केट, ठीक है। तो मार्केट में अगर मार्केट मान लीजिए कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन बनता भी है तो हमने हमारी जो मोस्टली 80% पोजीशन थी, 80 टू 70% पोजीशन थी, हमने 18,000 के आसपास बुक कर लिया था, ठीक है। तो और उसके बाद हमने कहा था अगर आपको पोजीशन लेना है तो बड़े एग्रेसिव पोजीशन मत लीजिए, क्योंकि एक रेजिस्टेंस जोन है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अगर मार्केट में कोई भी नेगेटिव प्राइस एक्शन बनता है तो हम अपनी पोजीशन से एग्जिट कर जाएंगे, जो लॉन्ग पोजीशन होगी हमारी। फिर हम मार्केट में वेट करेंगे कि किस जगह पे मार्केट एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना के मार्केट ऊपर साइड पर जाने की कोशिश कर रहा है, फिर हम मार्केट में एक नए लॉन्ग्स बनाने की कोशिश करेंगे मार्केट में, ठीक है। तो अभी के लिए मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि देखिए, जब ये देखिए ऐसे बिल्कुल मत सोचिएगा कि मार्केट अगर मान लीजिए सेलिंग के लिए आना होगा तो मार्केट तुरंत यूं नीचे गिर जाएगा, ऐसे नहीं होता है, ऐसे बहुत कम मार्केट में होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे आप कहीं पर भी देखेंगे ना, जैसे यहाँ पर आप देखेंगे मार्केट में बहुत अच्छा ample amount of time market ने बिताया यहाँ पर, फिर मार्केट में एक सेलिंग मोमेंटम आया और सेलिंग मोमेंटम मार्केट में आएगा ना तो एक बड़ी कैंडल आपको बन के मार्केट तुरंत बता देगा कि हाँ यहाँ पर एक सेलिंग मोमेंटम आ सकता है, ठीक है। उसके बाद मार्केट में फिर एक ये जो एक ये एक सपोर्ट जोन है, फिर यहाँ पर मार्केट इस तरह से सपोर्ट लेके फिर इस तरह से नीचे गिरेगा, ठीक है। तुरंत मार्केट भड़बड़ा के नीचे नहीं गिरेगा, ये आप हमेशा ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें अभी क्या करना है, अभी थोड़ा सा हमें ट्रेड बच के मार्केट में करना है, ठीक है। अग्रेसिवली हमें मार्केट में अभी ट्रेड नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि मार्केट में ये जो ये जो रैली आई है उसका एक मे बी रिट्रेसमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो इस रिट्रेसमेंट में थोड़ा सा संभल के आप ट्रेड करिएगा यहाँ पर, ठीक है। सिमिलरली अगर आप BANKNIFTY भी देखेंगे तो BANKNIFTY भी ऑलमोस्ट अपने रेजिस्टेंस जोन के आसपास पहुंचा है, ठीक है। ये जो जोन मैंने पिछली बार मार्क किए थे यही वो जोन्स हैं जहां पर BANKNIFTY अभी पहुंचा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से मे भी आपको एक रिट्रेसमेंट देखने को मिल सकता है, या फिर मार्केट यहाँ पर एक टाइम स्पेंड करता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। ये दोनों ही सिनेरियो यहाँ पर हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने पिछली बार भी आपसे कहा था कि यहाँ पर या तो आप कॉल सेल करना प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन एग्रेसिवली शॉर्ट यहाँ पर मैं बनाना प्रेफर नहीं करूंगा जब तक कि मार्केट मुझे एक डेली चार्ट पर एक नेगेटिव प्राइस एक्शन ना दिखाई दे, तब तक मैं एक मार्केट में पसंद नहीं करूंगा एग्रेसिव शॉर्ट्स बनाना। अब अगर BANKNIFTY देखेंगे थोड़ा सा यहाँ पर नेगेटिव होता हुआ आपको दिखाई देगा कि पूरे टाइम मार्केट साइडवेज था यहाँ पर, और उसके बाद मार्केट में एक नेगेटिवनेस यहाँ पर दिखाई दे रही, तो ये थोड़ा सा चिंता का विषय आपको यहाँ पर BANKNIFTY में हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। ठीक है, ये एक थोड़ा सा चिंता, तो BANKNIFTY में भी मैं यही कहूँगा कि अगर मार्केट में कोई भी गैप डाउन ओपनिंग यहाँ पर होती है, आपको गैप डाउन ओपनिंग होती हुई दिखाई देती है, तो यहाँ पर आप थोड़ा वेट करेंगे कि वो किस तरह प्राइस एक्शन बन रहा है, क्या अपसाइड पे मार्केट पिक हो जा रहा है, क्या इस तरह का मार्केट में पहले पंद्रह मिनट का कैंडल बन रहा है, या फिर क्या मार्केट में नेगेटिव प्राइस एक्शन बनाए बन रहा है, ठीक है। या फिर मार्केट मान लीजिए अगर फ्लैट ओपनिंग देता है, इस जोन में कहीं ओपनिंग देता है, तो सिंपल हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा ट्रेड। या तो मार्केट अपसाइड पे ब्रेक करेगा तो हमें बाय करना है, मार्केट अगर नीचे ब्रेक करेगा तो हमें सेल करना है। तो अगर मार्केट हमारे लिए जो बेस्ट ट्रेड रहेगा ना, वो यही रहेगा कि मार्केट इस जोन में कहीं बीच में ओपन हो, उसके बाद इस जोन को ब्रेक करे, या तो नीचे साइड पर ब्रेक करे या फिर या फिर अप साइड पर ब्रेक करे, कहीं भी ब्रेक करे, हमारे लिए बेस्ट ट्रेड तो यही रहेगा रहेगा। परंतु ये एस जी एक्स Nifty को देखकर ऐसा लग रहा है कि वैसा होना थोड़ा मुश्किल है, परंतु मैंने आपको दोनों ही सिनेरियो यहाँ पर बता दिए, ठीक है। अगर मार्केट मान लीजिए कोई गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो फिर से आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा मार्केट में प्राइस एक्शन के लिए। अगर मार्केट गैप ओपन होता है तो थोड़ा नीचे आने के बाद मार्केट यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है, उसके बाद मार्केट फिर से अपसाइड पर इस तरह से मोमेंटम कर सकता है, ठीक है। यही चीज़ Nifty के लिए भी लागू होती है कि हमारे लिए सबसे बेस्ट ट्रेड क्या रहेगा, अगर मार्केट इस जोन में कहीं पर ओपन हो और फिर ये हाई तोड़े या फिर ये लो तोड़े, ठीक है, उसके बाद मार्केट में एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। या फिर मार्केट अगर गैप ओपन होता है तो मार्केट इस जोन पे यहाँ पर सपोर्ट लेकर फिर इस तरह से मार्केट मोमेंटम कर सकता है। डाउन साइड पर अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है तो फिर आपको प्राइस एक्शन मार्केट में थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि मार्केट किस तरह से रिएक्ट कर रहा है उस गैप डाउन को। यहाँ पर अगर Open Interest देखेंगे तो 18,200 बहुत बड़ा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है। BANKNIFTY के लिए 43,500 एक अच्छा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आज के दिन थोड़े रेजिस्टेंस मार्केट में ज़्यादा डेवलप होते आपको दिखाई देंगे, ठीक है। आज अगर आप देखेंगे तो मार्केट में ठीक ठाक सपोर्ट एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड भी दिखाई दे रहा है, परंतु स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हो रहा है 18,200, ठीक है। तो जो हमारी थ्योरी को भी कंफर्म करता है जो हमने चार्ट पर डिस्कस किया था, ठीक है। एफआई डेटा देखेंगे तो ऑप्शन डेटा भी काफी यहाँ पर नेगेटिव हमको होता हुआ दिखाई दे रहा है कि बस कॉल्स यहाँ पर सेल करेंगे, पुट्स भी यहाँ पर बाय करेंगे, तो दोनों ही नेगेटिव यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। एक अच्छी न्यूज़ है यहाँ पर केवल कि फ्यूचर्स में बाइंग हुई है, स्टॉक्स में बाइंग हुई है, और अब फ्यूचर्स का जो नेट OI है एफआई का वो पॉजिटिव होता हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है हमको, ठीक है। जो कि मैं काफ़ी दिन से बोल रहा हूँ कि धीमे धीमे ये जो Open Interest है ये पॉजिटिव होता हुआ आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो कुल मिला के आ, मेरे मेरे लिए तो अभी मार्केट एक रेजिस्टेंस जोन को अप्रोच कर रहा है, तो यहाँ पर मार्केट में भी थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकता है या फिर मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस ले सकता है, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट आपको दिखा सकता है, ठीक है। परंतु आज का हाई और लो पॉइंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कोई बड़े ट्रेड हमने नहीं लेने जब तक कि मार्केट रेजिस्टेंस या तो तोड़ नहीं देता या फिर हमें कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन नहीं दिखाई देता आज। और स्मॉल क्वांटिटी, छोटी क्वांटिटी साथ प्लान करिएगा ट्रेड। और अगर आपने पुट स्प्रेड ले रखा है तो उसका आप 18,000 या उसके अपने प्रीमियम के हिसाब से कुछ ट्वेंटी या फिफ्टी परसेंट उसका प्रीमियम या थर्टी परसेंट प्रीमियम के हिसाब से उसका एसएल लगा के आप मान लीजिए आपने हंड्रेड रुपीज़ आपका क्रेडिट हुआ है, ठीक है, हंड्रेड रुपीज़ में आपने क्रेडिट लिया है तो आपका इसमें थर्टी परसेंट यानी तीस रुपये आपका एसएल हो जाएगा। वन थर्टी जैसे ही आपका क्रेडिट पहुंचता है, वन थर्टी आपका प्रीमियम पहुंचता है, तो आप अपना स्टॉप लॉस लेके मार्केट से एग्जिट कर, कर जाइएगा, ठीक है दोस्तों। ये तो बात रही Nifty और BANKNIFTY की।
बढ़ते हैं हम लोग dollar की तरफ। dollar अभी भी थोड़ा नेगेटिव ही दिखाई दे रहा है, यहाँ पर स्ट्रगल कर रहा है, ठीक है, बार बार कोशिश कर रहा है कि अपसाइड पर मूव करने की, परंतु जब तक कि मेरे लिए, जब तक कि dollar 81.6 के लेवल को तोड़ नहीं देगा तब तक मैं यहाँ पर कोई भी बड़ी पोजीशन नहीं बनाऊंगा। फिर क्या है ना कि यहाँ पर ये मार्केट अगर ये यहाँ पर टाइम स्पेंड करेगा ना तो एक अच्छा मोमेंटम फिर आपको डाउन साइड पर देखने को मिलेगा यहाँ पर dollar में भी आपको, ठीक है। तो थोड़ा वेट करिए यहाँ पर, जब मार्केट 81.6 के लेवल को ब्रेक करेगा तब हमें एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पर भी दिखाई देगा। और, आ, आ, और आज का जो मार्केट मीम है जो मुझे सबसे बेस्ट दिखाई दिया, आ, यही सबसे अच्छा दिखाई दिया कि बॉस मार्केट में बुल्स एक बहुत बड़ा बहुत बढ़िया पैसा बना रहे थे, उसके बाद आया एक रेजिस्टेंस जोन और उसके बाद रैली हो गई पॉज, ठीक है। तो इसी बीम के साथ मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ और हमेशा की तरह अपना कैपिटल बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए and have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.